विश्व में चल रहे युद्धू में एक बड़ा बद्दा वी देखने को में रहा है कि अधियों के जमीन से ज्यादा हवाई हो चुका है गोला गिराने से लिकर बंग और मुसाइल दागने तक के काम ड्रोन बहुत प्रभावशाली तरीके से कर रहे हैं ये ड्रोन कई तरह के हैं सभी की अलग-लग शमता और खासियत है रूँस युक्रेन के भी चल रहे युद्ध में तो रूँस के पास युक्रेन की तुलना में काफ़ी बहतरी द्रोन है यही वज़ा है कि रूस का एयर डिफेंस भी यूक्रेन की तुलना में मजबूत है यूक्रेन के पास वैसे भी अपना ज्यादा कुछ नहीं है वे पहले से ही अमारीके मदद और अमारीके हत्यारों के भरों से यूध धलर रहा है जब तक अमेरिका उसे हथियार दे रहा है तब तक यूक्रेन भूने खर्च कर रहा है जिस दिन हथियार खत्म होंगे या जब अमेरिका हथियार देना बंद कर देगा उसके बाद यूकरेन के पास रूस का मुकाबला करने के लिए कोई बहुत आभी निक हत्यार भी नहीं है और रूस तो हत्यारों के मामले में यूकरेन के मददगार अमारिका को भी टक्कर देता है कई रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि रूस के पास अमेरिकी हथियारों के मुकाबले वहत्रिन टैंक, मिसाइल और ड्रोन है अब रूस का एक और नया ड्रोन सामने आया है रूस के इस नय ड्रोन का नाम क्यूब लोट्रिंग यूशिन है इसे जाला KYEB, UAV, KUB, BLA के नाम से भी जाना जाता है ज्यादतर इसे क्यूब कहा जाता है ये नया ड्रोन यूक्रेन के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है क्योंकि रूस के पास जितने अपग्रेड़िट हत्यार होंगे यूक्रेन के लिए वो उतने ही घातक साबित होंगे नय क्यूब ड्रोन के बात करें तो ये कई खासियतों के साथ आता है हलांकि इसकी कुछ कम्याभी है लेकिन बात पहले इसकी खूबियों की कर लेते हैं तो पहली बात तो ये कि ये दुश्मन के ठिकानों पर एक बार में ग्रोपे स्ट्राइक कर सकता है इस ड्रोन के बारे में दिगदर जुरूसी रक्षा कंपनी रोस्टेक ने अपने टेलीग्राम चैनल पर खुलासा किया है आपको बता दे कि इसी रोस्टेक कंपनी के एक साहे कंपनी ही क्यूब डोन के निर्माता है बात करते हैं क्यूब डोन की खासियत की तो रोस्टेक ने ये भी खुलासा किया कि क्यूब एक वर्सिटाइब यानि बहु मुख्य डोन है कि तुरन थमला कर सकता है और कुछ करबर होने पर हमले के लिए सठीक समय का इंतिजार भी कर सकता है क्यूब अपने विस्पोटक या एक्स्पोटक चार्ज को बहुत सठीक तरीके से डिलिवर करता है इसके ये खासे के शरीशी हथियार के खजाने में एक दुर्जय हथियार बनाती है रोस्टेक ने बताया कि क्यूब के वारहेट को TNT से डेड़ गुना ज्यादा शक्तिशालिव इस फोटक का इस्तिमाल कर बनाया गया है ये दुश्मन के डिफेंस को बेहसर करने के लिए डिजाइन किया गया है इसका इस्समाल युक्रेणी एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम, रडार स्टेशनों और सेना को निशाना बनाने के लिए बड़े पैमाने पर किया गया है युद्ध के शुरूआट से ही रूस ने सेक्णों ड्रोन तैदाद किये हैं और उसके ड्रोन का प्रदर्शन भी बहतरीन रहा है रोस्टेक की माने तो हजारों क्यूब ड्रोन बनाय जा चुके हैं और रूसी सेना को उनकी सप्लाई भी हो चुकी है इन ड्रोन की कम्यों को सुधारने के लिए यूकरिन में युद्ध धिलर रहे साने को से फीड़बैक भी लिया गया क्यूब ड्रोन टेलनेस डिजाइन के साथ बनाया गया है इसका वज़न 15 किलोग्राम है दुश्मनों के लिए इसका पता लगाना बड़ा चालेंज है इस ड्रोन को सीक्रिट तरीके से भी लॉंच किया जा सकता है हलंकि इसकी भी सीमाएं है बात करें इसके लिमिटेशन की तो इसकी सबसे बड़ी खामी इसकी उड़ानब्धी है ये लगबग 30 मिल तक के उड़ने में सक्षम है इसकी पेलोड ख्षमता भी अधिक्तन 3 किलोग्राम विस्पोटक ले जाने की है इसमें ऑप्टिकल सेर्विलांस और टार्गेटिंग सिस्टम नहीं है इस सीमाओं के बाद भी क्यूब्यूस की सब्रवर्मीटी का एक महतुपूर हिस्टा है और इसके ख्षमता को बढ़ाने के लिए इसे अपग्रेट भी किया जा रहा है